हे गाइस, आपका स्वागत है भारत के इतिहास हिस्ट्री ऑफ इंडिया के इस कोर्स में। मैं हर्षाद अली। आधुनिक भारत यानी मॉडर्न इंडिया में आज का बेहद इंपॉर्टेंट टॉपिक हम शुरू करेंगे, जिसका नाम है अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह, या इसी को कहा जाता है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, रिवोल्ट ऑफ 1857। बड़ा ही महत्वपूर्ण टॉपिक है ये आपके आधुनिक भारत में। यहाँ से दो से तीन प्रश्न बनते हैं आपकी परीक्षा में, डिस्कस करेंगे। अगर हम बात करें अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की, इससे पहले हमें अठारह सौ सत्तावन से पहले तक भारत में ब्रिटिश साम्राज्य की क्या स्थिति थी, पहले हम ये देखेंगे। भाई कोई भी जब विद्रोह होता है तो विद्रोह होने के कुछ कारण होते हैं। भाई आप घर में हैं और आप अपने माता-पिता की डेली बात मानते हैं और किसी-किसी बात पर आप अपने माता-पिता को जवाब देते हैं, उनकी बातों को एक तरीके से नाफरमानी करते हैं, उनकी बातों को नहीं मानते हैं। इसका मतलब होता है विद्रोह करना। ठीक ऐसे ही जब अंग्रेजी शासन, ब्रिटिश शासन हमारे देश में चल रहा था, तो अठारह सौ सत्तावन से कुछ वर्ष पहले ऐसी घटनाएँ होती हैं जिनकी वजह से भारत की जनता में काफी आक्रोश पैदा होता है, काफी गुस्सा अंग्रेजों के प्रति, ब्रिटिश हुकूमत के प्रति भारत की जनता में आ जाता है, जिसकी वजह से ये विद्रोह उत्पन्न होता है। आइए बात करेंगे ऐसे क्या-क्या कारण थे जिसकी वजह से ये अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह पैदा हुआ। क्या ये विद्रोह सफल हुआ? नहीं। इस विद्रोह को कहा जाता है भारत का एक तरीके से प्रथम क्रांति मानी जाती है, भारत की प्रथम स्वतंत्रता क्रांति की संज्ञा दी जाती है इसको। हालाँकि ये अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह विफल हुआ था। क्यों विफल हुआ था, इनके कारणों को भी जानेंगे। चलिए शुरुआत करते हैं इसकी। पहले अठारह सौ सत्तावन के वक्त यहाँ से जो प्रश्न आपकी परीक्षा में पूछे गए हैं, इस वक्त ये पूछा जाता है जिस वक्त अठारह सौ सत्तावन का आंदोलन या विद्रोह हमारे भारत में हो रहा था, उस समय ब्रिटेन में प्रधानमंत्री कौन थे, ब्रिटेन की महारानी कौन थी, भारत में मुगल बादशाह कौन था। यानी भूमिका के रूप में हम देखेंगे सबसे पहले कि अठारह सौ सत्तावन के वक्त या समकालीन किस किस के कौन-कौन शासन में थे, चाहे वो ब्रिटिश हुकूमत में हो चाहे वो भारत की हुकूमत में। पहले इसको समझते हैं, फिर आ जाएँगे इनके हम कारणों पर, क्या वजह थी जिसकी वजह से ये विद्रोह उत्पन्न हुआ। तो अंग्रेजी हुकूमत भारत में पूरी तरह से अगर हम बात करें, जब बक्सर का युद्ध हुआ था सत्रह सौ चौंसठ में, बक्सर के युद्ध के बाद ये बिल्कुल निर्धारित हो गया था कि अब अंग्रेजों का शासन यहाँ पर स्थापित हो चुका है भारत में। सत्रह सौ चौंसठ के बाद अंग्रेज भारत में रूल करना शुरू करते हैं और उनमें ही जब शासन और पूरे भारत पर एक तरीके से जब उनके कब्जे होने लगे भारत के ज्यादातर क्षेत्रों पर, तो अब वो अपनी नीतियों को लागू करने लगे और उनकी नीतियां ऐसी थीं जो जिनमें जो है भारतीयों की बहुत ज्यादा हानि थी, बहुत ज्यादा उनको नुकसान पहुंचाया जाता था। ठीक है, लेकिन भारतीयों को नुकसान पहुंचाना और अगर भारतीयों को नुकसान पहुँचाया जाएगा, इसका मतलब है कि फ़ायदा किसको होगा? ब्रिटिश गवर्नमेंट को। यानी ब्रिटिश गवर्नमेंट अपने फ़ायदे के लिए भारतीयों को नुकसान पहुँचाने से भी नहीं चूकती है। इसी वजह से आक्रोश पैदा होता जाता है हर क्षेत्र में, हर नियम कानून जो नीतियाँ बनाई थी अंग्रेज़ों ने, भारतीयों के दिल में उनके खिलाफ एक गुस्सा पैदा होता है, जिसकी वजह से इसका जिसका परिणाम ये अठारह सौ सत्तावन की क्रांति होती है। आइए पहले इसकी स्वरूप को देख लेते हैं, इसकी भूमिका को देख लेते हैं कि इस वक्त जब विद्रोह हुआ था उस समय शासन में कौन-कौन व्यक्ति थे और इन पदों पर प्रश्न बने हुए हैं आपकी परीक्षा में। तो आपसे प्रश्न पूछेगा, जब अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ था उस वक्त भारत में या उस वक्त भारत का बादशाह कौन था? ठीक, तो याद रखिएगा विद्रोह का स्वरूप हम डिस्कस कर रहे हैं, विद्रोह का स्वरूप। इसमें अगर हम विद्रोह की बात करें, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की शुरुआत कहां से हुई थी, कब हुई थी, ये प्रश्न आपकी परीक्षा में पूछा हुआ है। 10 मई अठारह सौ सत्तावन को मेरठ से इसकी शुरुआत होती है इस विद्रोह की। इसके प्लॉट में भी चलेंगे हम, पहले मैं आपको भूमिका बता देता हूं और जो मॉड्यूल 3 से 4 पॉइंट मैंने आपको बताए हैं वही आज के मॉड्यूल में कंप्लीट करेंगे। इस समय जब विद्रोह हुआ था तो भारत का मुगल बादशाह, इस समय भारत में जो मुगल बादशाह था, याद रखिएगा अठारह सौ सत्तावन में कौन था? ये था बहादुर शाह जफर। बहादुर शाह जफर मुगल बादशाह हुआ करता था और इसी का एक सेनापति हुआ करता था बख्त खान। ठीक है, आपसे पूछेगा अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के वक्त मुगल बादशाह कौन था भारत में, तो बहादुर शाह जफर सेकंड था ये, और इसका सेनापति हुआ करता था इस वक्त बख्त खान। ये भी प्रश्न पूछा हुआ है आपकी परीक्षा में। ठीक है, इसके अलावा अब ब्रिटेन में बात कर लेते हैं कि ब्रिटेन में कौन-कौन था। ठीक है, ब्रिटेन के जो प्रधानमंत्री थे इस वक्त, ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे पामस्टन। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री इस वक्त अठारह सौ सत्तावन में हमारे देश में तो मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर था। ठीक है, अंग्रेजी हुकूमत भी आ चुकी थी भारत में, लेकिन ब्रिटेन में उस वक्त पैरेलली समानांतर पामस्टन प्रधानमंत्री था। ब्रिटेन की महारानी उस समय महारानी विक्टोरिया थी। ये प्रश्न भी पूछा हुआ है, महारानी विक्टोरिया, इसीलिए ये सारे पद लिए गए हैं यहाँ पर। और इस समय अंग्रेजों ने, ब्रिटिश गवर्नमेंट ने भारत का गवर्नर जनरल किसको बनाया हुआ था? ये था लॉर्ड कैनिंग। ये प्रश्न बहुत पूछा हुआ है। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? ये था लॉर्ड कैनिंग। ये प्रश्न पूछा हुआ है आपसे। ठीक, और भारत में जो अंग्रेजी सेना थी इसका सेनापति हुआ करता था एक, ठीक है, वो सेनापति भी प्रश्न में पूछा हुआ है। तो भारत में अठारह सौ सत्तावन के वक्त अंग्रेजी सेनापति कौन था? ये था जॉर्ज एनिसन। ये था जॉर्ज एनिसन सेनापति था। जब विद्रोह शुरू हुआ था, विद्रोह शुरू होने के पहले यही था, और विद्रोह जब शुरू हो गया उसके बाद में कुछ समय तक था ये, लेकिन इसको हटा करके, जॉर्ज एनिसन को हटा करके कॉलिन कैंपबेल को लाया गया इसकी जगह पर एक और सेनापति। विद्रोह जैसे शुरू हुआ, शुरू होने के कुछ समय के बाद में ये जो है मुख्य सेनापति के रूप में कॉलिन कैंपबेल को लाया गया, सेनापति बनाया गया। इसके क्या कारण थे, क्यों इसको सेनापति बनाया गया, वो आगे कहानी। अभी हम उन कैरेक्टर्स, उन चरित्र को देख रहे हैं जो इस अठारह सत्तावन के विद्रोह में पार्टिसिपेट करेंगे भारत की तरफ से भी और अंग्रेजों की तरफ से भी, किन किन का रोल है। और इस विद्रोह का जो प्रतीक बनाया गया था, इस विद्रोह का जो प्रतीक बनाया गया था वो रोटी और कमल। जहां जहां रोटी और कमल पहुंचते जा रहे थे, समझ लीजिए कि वहां पर इस विद्रोह के बारे में जानकारी पहुंचती जा रही थी। ये इसका क्या था, ये इसका प्रतीक था। अब हम बात करेंगे किसकी, चलिए ये तो हो गए हमारी भूमिका में कौन-कौन लोग शामिल थे। अब हम बात करेंगे इस अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह हुआ था, जिसको भारत की पहली स्वतंत्रता क्रांति की संज्ञा दी जाती है, इसके कारण क्या थे, क्यों विद्रोह हुआ उस वक्त। अंग्रेजों का शासन तो चल रहा था, अंग्रेजों की बहुत सारी दमनकारी नीतियां चल रही थी भारतीयों को परेशान कर करके, ठीक। तो पॉलिटिकल, क्योंकि राज व्यवस्था उस वक्त ब्रिटिश गवर्नमेंट के हाथ में ही या ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथ में थी, ब्रिटिश शासन चल रहा था हमारे देश में, ठीक है। ब्रिटिश शासन का मतलब पहले यहाँ ईस्ट इंडिया कंपनी का ही शासन था हमारे देश में। तो पहले कंपनी आती है व्यापार करने के लिए भारत में, व्यापार करते करते वो कंपनी इतनी शक्तिशाली हो जाती है कि वो भारत के एरियाज को ही कैप्चर करने लगती है और उन पर अपना अधिकार कर लेती है और यहाँ पर सत्ता चलाने लगती है। अभी तक यहाँ ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी है। तो यहीं पर क्या हुआ, जो अंग्रेजी शासक थे यहाँ पर, राजनीतिक कारण हम देख रहे हैं कि इस विद्रोह के कारणों को जानेंगे कि राजनीतिक कारण क्या था। तो राजनीति में, पॉलिटी में शासन व्यवस्था अंग्रेजों के हाथ में है। तो अंग्रेजों के जो शासक हुए इस समय, एक तो लॉर्ड वेलेजली था शासक, शासक लॉर्ड वेलेजली था, लॉर्ड डलहौजी बना, लॉर्ड कैनिंग। इन लोगों ने ऐसी नीतियां चलाई जिन नीतियों के चलते जो है भारतीयों को बहुत ज्यादा परेशानियां उठानी पड़ी, बहुत ज्यादा संघर्ष करना पड़ा और यहाँ के लोग जो है गुस्से में आक्रोशित हुए। चलिए जानेंगे कि लॉर्ड वेलेजली ने राजनीतिक कारणों को पहले जानेंगे हम, ठीक है, राजनीतिक कारणों को पहले जानेंगे। लॉर्ड वेलेजली था, लॉर्ड वेलेजली ये जो है एक तरीके से गवर्नर था, गवर्नर जनरल, ये सत्रह सौ अट्ठानवे से लेकर 1805 तक, और इसी को बंगाल के शेर की भी संज्ञा दी गई। बंगाल का शेर किसको कहा गया? लॉर्ड वेलेजली को। हम आपको एक अलग से चैप्टर में भारत के गवर्नर, गवर्नर जनरल, वायसराय, ये सब अलग से डिस्कस करेंगे, क्योंकि अभी हम अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के कारणों को पढ़ रहे हैं। तो इस अठारह सौ सत्तावन से पहले कौन-कौन सी नीतियां, कौन-कौन सी पॉलिसीज अपनाई थी अंग्रेजों ने, जिसकी वजह से भारतीय परेशान थे इनसे और जिसकी वजह से ये विद्रोह कर देते हैं, ठीक। तो लॉर्ड वेलेजली, भाई अठारह सौ सत्तावन की क्रांति होती है, लॉर्ड वेलेजली उससे पहले ही था। इसने क्या किया, सत्रह सौ अट्ठानवे से लेकर इसका कार्यकाल अठारह सौ पाँच तक था। इसने क्या किया, इसने एक संधि शुरू की थी। इस संधि को बोला गया सहायक संधि। इस समय भारत में बहुत सारे जो रियासतें थीं, रियासतें थीं वो रूल कर रही थी, राज कर रही थी। भारत में जो शासक थे यहाँ के राजा थे वो अपने अपने अलग अलग राज्यों में रूल कर रहे थे, ठीक। तो एक सहायक संधि शुरू की वेलेजली ने, इसको सत्रह सौ अट्ठानवे में शुरू किया गया था वेलेजली के द्वारा। इसको मैत्री संधि कहा गया। मैत्री मतलब मित्रता। इसने एक ऑफर रखा भारतीय राजाओं के सामने कि अंग्रेजों और जो भारतीय राज्य हैं, अंग्रेज वेलेजली चाहता था कि जो वेलेजली हैं इसने भारत के देसी राज्यों से संबंध स्थापित करने के लिए इसको बनाया था। सिर्फ संबंध स्थापित नहीं करना चाहता था, वो भारत के या ब्रिटिश साम्राज्य का विस्तार करना चाहता था। यानी जो ब्रिटिश जिन राज्यों पर, क्षेत्रों पर कब्जा किया है और बढ़ाना चाहता था ब्रिटिश साम्राज्य को भारत के अंदर, क्योंकि पूरी तरह से कैप्चर नहीं हुआ था इंडिया। कुछ कुछ राजाओं को एक तरीके से ऐसे उसने जो है अपनी ऐसी पॉलिसीज लाए कि वो ट्रैप में फंस करके अंग्रेजों के वो उसमें मिल जाएं या विलय कर दें भारत, ब्रिटिश भारत में अपना, ठीक है। तो ये क्या था, अंग्रेजों की जो साम्राज्यवादी नीति यानी साम्राज्य की विस्तार करने की नीति के अंतर्गत वेलेजली की ये सहायक संधि आई थी। और सहायक संधि भारतीय राज्यों को एक तरीके से ब्रिटिश राज्य के लिए कन्विंस किया गया। इस संधि की प्रमुख शर्तें क्या थी, अब ये इंटरेस्टिंग टॉपिक हैं ये सारे के सारे, ठीक है। चलिए, इस संधि की प्रमुख शर्तें क्या थी, इसमें क्या कहा गया कि जो भारतीय राजा हैं, भारतीय राजा ऐसे ही रहते रहेंगे, लेकिन भारतीय राजाओं को उसने क्या कहा गया कि भारतीय राजा अपने राज्यों में क्या रखेंगे, अंग्रेजी सेना को रखेंगे। ये कंपलसरी कर दिया गया अंग्रेजों के द्वारा कि भारतीय जो हैं, भारतीय राजा अपने राज्य क्षेत्र में अंग्रेजी सेना को रखेंगे और उसके बदले वो अंग्रेजी सेना सुरक्षा प्रदान करेगी राज्य को, ठीक है, किसी भी बाहरी दुश्मन से जो अटैक करेगा उसकी सुरक्षा करेगी उस राज्य की। और इसके बदले में अंग्रेजी सेना के रख रखा, अंग्रेजी सेना की वहां सर्विस देने की वजह से इन राजाओं को ब्रिटिश को या ब्रिटिश सेना को जो है पैसा देना होगा, ठीक है। तो ये सेना रखनी पड़ती है और बदले में राजाओं को पैसा भी देना पड़ता था अंग्रेजों को इस सेना को रखने के बदले में, ठीक है। और जो इस संधि को अपनाएंगे वो राज्य, वो क्या है, कोई भी विदेशी व्यक्ति से संपर्क नहीं कर सकते, कोई भी विदेशी से हेल्प नहीं मांग सकते, ना ही किसी विदेशी संपर्क, विदेशी कंपनी के साथ कोई भी संबंध रख सकते थे, ठीक है। यानी एक तरीके से अब जो बाहरी मामले हैं भारत के, वो ब्रिटिश अपने नियंत्रण में लेना चाहते थे, ठीक है। और केवल कह दिया कि आपके आंतरिक मामले जो होंगे राज्य के, उसमें हम कोई हस्तक्षेप नहीं करेंगे, हम आपको एक सेना दे रहे हैं, आप उस सेना का खर्चा वहन कीजिए और अपने राज्य में सुरक्षा उससे ही पाइए, ठीक है, हमें आप बस इतना पैसा देते रहेंगे, ठीक। तो दूसरा, आप किसी विदेशी राज्य से नहीं मिलेंगे, किसी दूसरे राजा से नहीं मिलेंगे, बाहर के, बाहर के देशों के राजा से कभी मदद मांगने के लिए अंग्रेजों के खिलाफ होकर के वो कूटनीतियां या नीतियां न बनाए, क्योंकि उससे पहले, इनसे पहले टीपू सुल्तान ने ऐसा किया था, ठीक है। तो ये वेलेजली बहुत अच्छे से समझ रहा था इसको। चलिए, अब इस सहायक संधि को जब बनाया तो सहायक संधि को स्वीकार करने वाले राज्यों के नाम आपसे पहले पूछ लेता है, तो याद रखिएगा जो सहायक संधि थी, सहायक संधि को स्वीकार करने वाले राज्य कौन से हुए? सबसे पहला राज्य हुआ हैदराबाद। सत्रह सौ अट्ठानवे में वेलेजली की जो सहायक संधि थी उसको सबसे पहले जो स्वीकार किया वो हैदराबाद ने किया, ठीक है, ये प्रश्न पूछा हुआ है। इसके बाद नंबर दो पे आता है मैसूर ने सत्रह सौ निन्यानवे में, तंजौर ने भी सत्रह सौ निन्यानवे में। तो ये आपको रैंक के हिसाब से है, फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड। तंजौर के बाद आता है अवध, फिर पेशवा, फिर बराट के भोंसले, ठीक है, ये आपको याद रखने हैं। ये क्रम है जो इस संधि को अपना लेते हैं। फिर उसके बाद सिंधिया सबसे अंत में। तो ये हो गया। अब जो सहायक संधि थी, भाई सहायक संधि में क्या था, अंग्रेजों ने तो ये एक ट्रैप था, एक जाल था, ये संधियाँ जो है बहुत धीरे-धीरे इस तरह से कमजोर करना था भारतीयों को कि वो कमजोर होकर के खुद सरेंडर करें और वो ब्रिटिश साम्राज्य में उस राज्य को मिला लें, ऐसा था। तो सहायक संधि की जो रणनीति थी अंग्रेजों की, वो साम्राज्य विस्तार की रणनीति थी, उन्होंने पहले ही बनाई थी। उन्होंने कैसे डिसाइड किया था, अंग्रेजों ने कैसे डिसाइड किया था, पहले चरण में क्या करेंगे, अंग्रेज अपना आर्थिक लाभ और अन्य शर्तों के साथ अपनी सेना को जो है राज्य को उधार दे देंगे। अंग्रेजों ने कुछ शर्तें रखी, पैसा लिया उनसे और अपनी सेना को राज्य को उधार दे दिया। दूसरा अगर हम बात करें, दूसरा, दूसरा चरण क्या था अंग्रेजों का, या दूसरे स्टेप में क्या करते थे अंग्रेज, जो देसी राज्य मान लीजिए भाई उसका खर्च तो काफी ज्यादा होता है सेना का, सेना का खर्च जब इतना होने लगा तो राज्य जो है वो उस कर्ज को देने में असमर्थ होने लगे, और तब सेना के व्यय के बदले में जब वो नहीं चुका पा रहे थे कर्ज उस सेना को रखने का, सेना की सर्विसेज का, तो उन प्रदेश, उन राज्यों को अंग्रेज क्या कर लेते थे, अपने कब्जे में ले लेते थे, ठीक है। एक तरीके से राजा को क्या है, दया पर जीना पड़ता था, किसकी, राजा की। तो इस तरह से हीन भावना पैदा होने लगी राजाओं के मन में भी अंग्रेजों के खिलाफ, ऐसे जब हड़पना शुरू कर दिया इन देशों को। तो सहायक संधि के क्या प्रभाव हमें देखने को मिलते हैं, सहायक संधि के क्या प्रभाव हमें देखने को मिलते हैं कि भारतीय राजाओं की स्वतंत्रता समाप्त हो गई। जब वहां अपनी सेना रख दी अंग्रेजों ने भारतीय राज्यों में और रियासतों में, तो क्या है, भारतीय, भारतीय राजाओं की स्वतंत्रता समाप्त होगी, अब वो कुछ नहीं कर सकते, उन पर अंग्रेजों की नजर रहेगी, यानी उनकी सेना की नजर रहेगी। राजाओं की जो अधिक आर्थिक बोझ पड़ने लगा उन पर उनकी सेना को रखने के बदले में, वो उसको सह नहीं पा रहे थे, उसको चुका ही नहीं पा रहे थे, तो इसलिए वो अंग्रेजों की दया पर ही जी रहे थे, ठीक। तो राज्यों में जो कंपनी है, कंपनी का हस्तक्षेप राज्यों में अब बढ़ने लगा इनडायरेक्टली, ठीक है। तो इससे क्या हुआ, भारतीयों में गुस्सा पैदा होने लगा, आक्रोश होने लगा, यानी वो ब्रिटिश के खिल-, ब्रिटिश के खिलाफ होने लगे। तभी तो बाद में ये, अ, अठारह सौ सत्तावन क्रांति में अंग्रेजों के खिलाफ जाकर के भारतीयों का साथ देने लगते हैं ये राजा भी, ठीक है। तो एक कारण तो ये था। चलिए अब आता है डलहौजी। डलहौजी का जो समय था, वेलेजली के बाद काफी समय बाद 1805 में था वो, अ, सत्रह सौ अट्ठानवे से, अ, 1805 तक, ये 1848 में आता है, 1856। और आपको पता है अठारह सौ सत्तावन में हुई थी क्रांति, अठारह सौ सत्तावन में हुई थी क्या क्रांति, तो 1856 तक या 1848 से लेकर इसकी भी काफी सारी ऐसी नीतियां थी जिसकी वजह से जनता बहुत ज्यादा परेशान हो गई थी इसकी नीतियों से।
या भारतीयों को बहुत ज्यादा दुख झेलना पड़ा। डलहौजी के द्वारा शुरू की गई थी राज्य हड़प की नीति या व्यपगत सिद्धांत और गोद प्रथा निषेध। ये हालाँकि तीन नीतियाँ हैं, लेकिन इसकी डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स या इसको आप एक के नाम से ही पूछता है आपको परीक्षा में। ये किसने लागू की? राज्य हड़प की नीति, व्यपगत सिद्धांत या गोद प्रथा निषेध की नीति डलहौजी ने शुरू की थी या डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स डलहौजी की थी। इसके अंतर्गत क्या किया गया? इसके अंतर्गत तीन नीति बनाई थी डलहौजी ने। इनका डलहौजी का हो या वेलेजली का हो, इन तीनों का एक जितने भी लोग आए हैं ब्रिटिश गवर्नमेंट में या ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा जितने भी गवर्नर जनरल नियुक्त किए गए हैं, उनका एक ही मकसद था कि ब्रिटिश साम्राज्य का विस्तार करना। विस्तार करने का मतलब है ज्यादा से ज्यादा भारतीय क्षेत्रों, रियासतों, राजाओं को ब्रिटिश हुकूमत में मिला लेना, ठीक है, उन पर कब्जा कर लेना किसी भी तरह से। साम दाम दंड भेद सारी नीतियां अपनाते थे। पहली नीति थी डलहौजी की, इसमें इसमें कौन सी थी? युद्ध की नीति। इसमें क्या करते थे डलहौजी? युद्ध के माध्यम से क्या करता था? युद्ध के माध्यम से राज्यों को अपने कब्जे में ले लेता था, ठीक है, राज्यों पर अटैक किया, युद्ध किया और बाद में उनको अपने में मिला दिया। ऐसे ही बर्मा, सिंध, पंजाब, इन क्षेत्रों को युद्ध के माध्यम से ब्रिटिश साम्राज्य में मिलाया गया। क्लियर हुआ? दूसरा है कुप्रशासन या कुशासन की नीति अपनाई थी डलहौजी ने। दूसरा, इसने क्या किया, जो राज्य थे, जो रियासत थी, जो भारतीय राजा थे, उन भारतीय राजाओं पर इसने आरोप लगाने शुरू किए कि आपके यहाँ जो है शासन ठीक नहीं चल रहा है, आपकी जनता आपसे खुश नहीं है। ऐसे आरोप लगाकर राज्यों पर या राज्यों राजाओं पर कुशासन के आरोप लगाकर जो है एक तरीके से भारतीय भारतीय राजाओं को या उनके क्षेत्रों को किसमें मिलाया गया? ब्रिटिश राज्य में विलय किया गया। जैसे अवध को मिलाया गया था। अवध को 1856 में ही, क्रांति से एक साल पहले ही मिलाया गया था अवध में। कैसे मिलाया गया था इसको समझते हैं। देखिए, डलहौजी ने अवध में जो है, अवध के खिलाफ जो है क्या किया, दो रिपोर्ट तैयार करवाई थी और इन जो एक रिपोर्ट थी सरकारी रिपोर्ट, दूसरी गैर सरकारी। सरकारी का मतलब है ब्रिटिश की, तो ये ये वाली रिपोर्ट आउट्रम ने बनाई थी, सरकारी रिपोर्ट, गैर सरकारी रिपोर्ट जो है वो बिशप हैबर ने बनाई थी। तो जो सरकारी रिपोर्ट थी, सरकारी रिपोर्ट के आधार पर अगर हम बात करें, ये आउट्रम की रिपोर्ट थी। आउट्रम की रिपोर्ट के आधार पर अवध का विलय किसमें कर लिया गया? ब्रिटिश भारत में कर लिया गया। ब्रिटिश भारत का मतलब भारत के वो क्षेत्र जो ब्रिटिश साम्राज्य में, उसको ब्रिटिश भारत बोलते थे, ठीक है। जब अंग्रेजों का शासन हमारे देश पे था तो उसको ब्रिटिश शासन बोलते हैं। तो अवध का विलय जो है, अवध का जब विलय कर लिया गया, उसके बाद हेनरी लॉरेंस को अवध का चीफ कमिश्नर बना दिया गया। समझ गए आप? <clears throat> तीसरा जो सिद्धांत था वो था व्यपगत सिद्धांत या हड़प नीति। इनको हम आगे भी डिस्कस कर रहे होंगे, अभी हम सिर्फ रीजन जान रहे हैं, ठीक है, ताकि आपको ये प्लॉट भी समझ आ सके, आगे भी ये आपके लिए बहुत हेल्प करेंगे। तो व्यपगत का सिद्धांत या हड़प नीति क्या थी? जो रियासतों के राजा थे, रियासतों के राजा पर कोई उत्तराधिकारी, जैसे राजा थे, अगर राजा का कोई पुत्र नहीं है, उसका कोई उत्तराधिकारी नहीं है वहाँ बैठने के लिए उस रियासत में, तो क्या उनको उत्तराधिकारी गोद लेने का भी अधिकार समाप्त कर दिया गया था, ठीक है, उस पर बैन लगा दिया गया था। और जैसे ही जब कोई वैलिड या वैध कोई उत्तराधिकारी नहीं होता है राजा का उस कंडीशन में, तो उस राज्य को हड़प लेते थे अंग्रेज। तो ऐसे कर, ऐसे कर रहा था कौन?
ऐसे कर रहा था डलहौजी, तो राज्य का विलय कर लेते थे। तो इसमें ऐसे किस किस को हड़पा? सतारा को, ठीक है, सबसे पहले सतारा को 1848 में, फिर जैतपुर, संबलपुर, बघाट, उदयपुर, झांसी, नागपुर, करौली। करौली को भी ऐसे ही हड़पा था, लेकिन करौली में विद्रोह हुआ और इसकी रिपोर्ट को जो है बाद में जो बोर्ड ऑफ कंट्रोल है उसने नहीं माना, तो करौली से जो है हड़पा हुआ एक तरीके से, करौली को जो हड़पा था वो वापस लौटाना पड़ गया करौली को, ये याद रखिएगा, ठीक है। तो डलहौजी के द्वारा हड़पा गया पहला प्रांत कौन सा हुआ? सतारा। अंतिम प्रांत कौन सा हुआ? अवध। अवध को 1856 में हड़पा गया था। तो अवध के लोग, अवध के नवाब ये सब गुस्से में थे कि जबरदस्ती कैसे कुशासन के आरोप लगा करके कैसे पद से हटाया गया है और विलय कर लिया गया है, ठीक है, ये हुआ। अब बात करते हैं तो भाई इस तरह से जब कर रहे थे राजा रियासतों के साथ राज्यों को जबरदस्ती हड़पा जाएगा तो वहां की जनता भी उन राजाओं का साथ नहीं दे पा रही है, ना ही साथ दे रही है। तो इस कंडीशन में क्या हुआ, एक तरीके से आक्रोश बढ़ जाता है जनता में भी और राजाओं में भी। ये तो थी राज्यों की बात। अब प्रशासनिक कारण देखते हैं। प्रशासनिक कारण क्या थे वो हमने राजनीतिक कारण देख लिए। प्रशासन किस तरह का कर रहे थे ये लोग, देखिए इस समय क्या हुआ, जो प्रशासनिक कारणों में अंग्रेज, आपको पहले से पता है कि अंग्रेज बहुत भेदभाव करते थे भारतीयों के साथ में, ठीक है, और आप ये भी जानते थे कि भारतीयों को भी उन्होंने जो है सेवाओं में या ब्रिटिश सरकार में भी शामिल करना शुरू कर लिया था, लेकिन वो भारतीयों को उच्च पदों पर नहीं देखना चाहते थे कभी भी, ठीक है। वो भारतीयों को जो है उच्च सेवा योग्य मानते ही नहीं थे, भारतीयों को उच्च सेवा हेतु वो अयोग्य मानते थे, घृणा करते थे भारतीयों से, ठीक है। और इसके साथ ही अंग्रेजों की जो न्याय प्रणाली थी, न्याय प्रणाली भी जो है पक्षपात, पक्षपातपूर्ण और खर्चीली व्यवस्था थी। कैसे? क्योंकि भारतीय न्यायपूर्ण प्रणाली में अगर कोई भारतीय जज हुआ करता था जो भी, वो भारतीय जज किसी भी अंग्रेज के विरुद्ध कोई भी मुकदमे की सुनवाई नहीं कर सकता था, ठीक है। इस तरह के प्रतिबंध थे। तो ये प्रशासनिक कारण थे, तो इससे भी हीन भावना एक तरीके से पैदा होती थी भारत के लोगों में। डलहौजी ने भारत के जो नवाब थे उस वक्त के, तंजौर और कर्नाटक के, उनकी जो उपाधियां मिली हुई थी उन वो खत्म कर दी, सारी उपाधियां जब्त कर ली। और डलहौजी ने मुगल बादशाह जो बहादुर शाह था इसको अपमानित किया और कहा कि जल्दी से जल्द इस लाल किले को खाली कर दीजिए। एक ये भी कारण था। तो ये प्रशासन में ऐसी घटनाएं भी हुई हैं, ठीक है। और ये अठारह सौ छप्पन सत्तावन के समय के आसपास के समय है ये। लॉर्ड कैनिंग ने ये घोषणा की कि बहादुर शाह जो है इसका जो उत्तराधिकारी होंगे, आगे आने वाले जो मुगल होंगे इसके बाद, वो मुगल सम्राट या मुगल बादशाह नहीं कहलाएंगे। वो क्या कहलाएंगे? वो सिर्फ राजा ही कहलाएंगे। तो मुगल बादशाह की उपाधि भी किसने खत्म की? याद रखिएगा, कैनिंग ने खत्म की। यहां से इस तरह से प्रश्न पूछ सकता है आपसे। तो ये हो गए आपके, आ, अगर हम बात करें इस तरह के प्रशासनिक और राजनीतिक कारण, ठीक है। चलिए प्रशासनिक और राजनीतिक कारणों को डिस्कस कर लिया हमने। आगे बात कर लेते हैं सामाजिक और धार्मिक कारणों की। सामाजिक और धार्मिक कारणों की अगर हम बात करें अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में ये भी अहम रोल निभाते हैं।
इसमें अगर बात करें हम तो 1813 में जो था, क्या हुआ था, ईसाई मिशनरी भारत में आए। ईसाई मिशनरी भारत में आगमन हुआ, यानी ईसाइयों का एक तरीके से ईसाई धर्म का प्रचार प्रसार करने के लिए अनुमति दी गई। ये ग्रुप ऑफ पीपल था अंग्रेजों का, ईसाइयों का, जो भारत में ईसाई धर्म को प्रमोट कर रहे थे, प्रचार कर रहे थे। ये लोग बेरोजगारों को, विधवाओं को, अनाथों को इनका धर्मांतरण कर रहे थे, इनको कन्वर्ट कर रहे थे ईसाई धर्म में। ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा क्योंकि कैप्चर तो कर लिए उन्होंने, एरियाज कैप्चर करते जा रहे थे, अब लोगों को भी वो ईसाई बनाना शुरू कर रहे थे। तो इससे भी क्या है, आक्रोश पैदा हो रहा था। हिंदू और मुसलमानों के साथ वो भेदभाव करते थे, बिल्कुल दोनों को ही वो कट्टर मानते थे एक तरीके का। और अंग्रेजों के द्वारा भारतीयों के साथ रंग भेद, यानी अंग्रेजों को काला समझा जाता था, हीन समझा जाता था, और सॉरी भारतीयों को जो है काला समझा जाता था, हीन समझते थे अंग्रेज लोग, खुद वो गोरा कहते थे खुद को। ठीक है, 1850 में धार्मिक निर्योग्यता अधिनियम आया और इस अधिनियम के तहत जो ईसाई धर्म को अपनाता था उसको ही पैतृक संपत्ति में अधिकार मिलता था, और जिसने ये धर्म नहीं अपनाया उनको पैतृक संपत्ति का अधिकार नहीं मिला था। ठीक है, और सामाजिक धार्मिक में अगर हम बात करें, भारत में बहुत सारी प्रथाएं पहले से चली आ रही थी। भारत में बहुत सारी प्रथाएं पहले से चली आ रही थी। इन प्रथाओं में अगर हम बात करें, एक थी सती प्रथा। सती प्रथा, प्रथा या परंपराओं का जो मतलब है, वो अर्थ है, वो बहुत समय से फॉलो होती आ रही थी। इस समय भी, अंग्रेजों के समय में भी वैसे ही विद्यमान थी, गुप्तकाल के समय से ही। तो सती प्रथा पर भी रोक लगाया था बेंटिक के द्वारा उन्नीस सौ उनतीस में। इसके अलावा जो कन्यावध था, ठीक है, कन्यावध पर भी बैन लगाया गया, दास प्रथा पर, नर बलि प्रथा पर, ये सारी प्रथाओं पर बैन लगाया गया, प्रतिबंध लगाया गया। और विधवा पुनर्विवाह बिल आया था डलहौजी के समय में, कैनिंग के समय में ये पारित हुआ था ये बिल अठारह सौ छप्पन में। देखो वही समय आ गया, अठारह सौ सत्तावन में क्रांति हुई थी और उसके एक साल पहले तक ये सारी घटनाएं और वर्षों पहले तक कुछ ये घटनाएं हो रही थी। इससे हमें ये समझ में आया कि जो भारतीय हैं, ये प्रथाएं तो हमारी पहले से चली आ रही थी, अब भारतीयों ने हमारी परंपराओं में, हमारे धर्म में भी हस्तक्षेप करना शुरू कर दिया। ये बात भारतीयों को बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रही थी, गुस्सा बढ़ता जा रहा था इस वक्त। तो ये भी क्या है, ये सामाजिक और धार्मिक कारण थे जिसकी वजह से लोगों में गुस्सा हो रहा था अंग्रेजों के प्रति। और ये सारा गुस्सा एक साथ फूटता है कब, अठारह सौ सत्तावन में। ठीक है, अभी हम उन घटनाओं का जिक्र करेंगे जिन जिनकी वजह से भारतीय परेशान थे या इस विद्रोह को शुरू करने के लिए वो क्या हुए, मजबूर। चलिए ये हो गया। अब हम बात कर लेंगे आर्थिक कारण की। आर्थिक कारण में क्या हुआ, ये चौथा और अंतिम कारण देखेंगे। इसमें ब्रिटिश अंग्रेजों की नवीन राजस्व प्रणालियां। अब बात करते हैं किसानों की। अंग्रेजों ने किसानों को भी खूब परेशान किया, तो ऐसी ऐसी व्यवस्थाएं लाई किसानी के लिए, जमींदारी व्यवस्था, रैयतवाड़ी व्यवस्था, महलवाड़ी व्यवस्था। जैसे जमींदारी व्यवस्था के एग्जाम्पल के तौर पे समझें, यहाँ पर एक जमीन होती थी, एक लैंड होता था, भूमि को किसी एक व्यक्ति को दे दिया जाता था कि इस जमीन से, इस क्षेत्र से जो भी सबसे ज्यादा राजस्व की उगाही करके देगा, ये जगह उसी को दे दी जाएगी, ये जमीन का मालिक वही होगा, यानी जमींदार, ये जमींदारी व्यवस्था थी। ठीक है, तो इसमें जो ज्यादा से ज्यादा लगान वसूल करता था ये उसी के पास रहता था, और जो नहीं दे पाता था उतना तो अगले बार जो है उस जमींदार को हटाकर किसी और को दे दिया जाता था। ये सारी उसी तरह की व्यवस्थाएं थी जिसमें भारतीयों का शोषण होने लगा। भारत का अनौद्योगिकरण, क्योंकि भारत का जो सूती वस्त्र उद्योग था उसको क्या किया गया, इंग्लैंड शिफ्ट कर लिया गया यहाँ से। ठीक है, तो ये क्या है, भारत में अब आर्थिक कारण है, भारत को पैसे की तरफ से भी कमजोर किया जा रहा था। ठीक, कृषि का वाणिज्यकरण किया गया, कमर्शियलाइजेशन किया गया, यानी जो वैसे वैसे खेती होती थी जो नॉर्मल होती जनरल, उसके अलावा जो है नील की खेती शुरू की गई, चाय की खेती, तंबाकू की खेती, अफीम की खेती। ये खेती इनका यूज जो है बाहर बाजारों में बेचने के लिए इनको उगवाया जा रहा था जबरदस्ती भारतीय किसानों से, है ना। तो इससे क्या होगा भाई, ये सारी चीजें अंग्रेजों ने ऐसी दमनकारी नीति, ऐसी दमनकारी नीति थी जो भारतीय किसानों को, आम जनता को, सबको प्रभावित कर रही थी, सबको परेशान कर रही थी। ये लगा लीजिए कि इतनी परेशान थी भारतीय जनता कि उन्हें अब जो है अलग-अलग समय पे अलग-अलग जगहों पे इन विद्रोह को आ, उठाना शुरू कर दिया। ये विद्रोह क्या थे, ये यहाँ तक के कारण तो हो जाते हैं हमारे। कौन से कारण, ये अब चार प्रमुख कारण हमने डिस्कस कर लिए। ये तो कुछ साल पहले से ही प्लॉट बन रहा था इस क्रांति का, लेकिन जो उस समय अठारह सौ सत्तावन में ऐसा क्या हुआ कि उस रीजन की वजह से भी ये सारी पब्लिक भड़क चुकी। तो वो तात्कालिक कारण था कि जो ब्रिटिश आर्मी थी, ब्रिटिश आर्मी में क्या हुआ, एक बंदूक की जगह अब जो है रिफॉर्म्स हो रहे थे, ब्रिटिश जो ब्रिटिश आर्मी थी उसमें रिफॉर्म्स कर रहे थे, सुधार किए जाने थे, तो एक पुरानी बंदूक की जगह नई बंदूक आई थी और उस बंदूक में जो है जो कारतूस थे उस बंदूक के, उसमें ग्रीस लगा था, उसमें चिकनाई का इस्तेमाल किया गया था। ऐसा कहा जाता था कि उसमें गाय और सुअर की चर्बी का इस्तेमाल किया गया था, जो कि हिंदुओं के लिए और मुस्लिमों के लिए दोनों के लिए जो है क्या थी, एक तरीके से उसको सही नहीं मानते थे और जिसकी वजह से सिपाही जो हैं उन कारतूसों को खोलने से मना करते हैं। तो ये एक तात्कालिक कारण था जिसको हम डिस्कस करेंगे अब। चलिए नेक्स्ट क्लास में, आज के चलिए इस क्लास में इतना ही रहने देते हैं, मिलते हैं अगली क्लास में।